Good morning student. Last lecture में बेटा हम एल्डोल कंडेंसेशन कर रहे थे। एल्डोल कंडेंसेशन में मैंने आपको बताया था कि आपने क्या करना है, कोई भी एल्डिहाइड ले लो या कीटोन ले लो, या तो दो एल्डिहाइड ले लो या दो कीटोन ले लो। बस कंडीशन क्या है कि उनके पास अल्फ़ा हाइड्रोजन होनी चाहिए। अल्फ़ा हाइड्रोजन मतलब अल्फ़ा कार्बन पे जो हाइड्रोजन लगी है that is called your alpha hydrogen. ठीक है, अल्फ़ा हाइड्रोजन वाला एल्डिहाइड या कीटोन लो, उसमें कोई बेस डालो। बेस क्या करेगा, अल्फ़ा हाइड्रोजन को रिमूव करेगा, कार्बेनाइन प्रोड्यूस होगा। कार्बेनाइन फिर जो साथ वाला कार्बोनाइल ग्रुप है उस पर अटैक करेगा और ऑक्सीजन वाले डबल बॉन्ड को आगे शिफ्ट करेगा। यहाँ से जो हाइड्रोजन रिमूव हुआ था वो ऑक्सीजन के साथ आगे लग जाएगा, OH बना देगा। आफ्टर that बेटा वाटर का रिमूवल होगा and what will you get, you will get alpha beta unsaturated aldehyde या कीटोन। ठीक है, अगर आप कीटोन ले लोगे, इधर मैंने दो एल्डिहाइड लिए, अगर मैं दो अल्फ़ा कार्बन वाला कीटोन लूँगी तो मुझे क्या मिलेगा, अल्फ़ा बीटा, ये अल्फ़ा कार्बन, ये beta carbon, alpha beta unsaturated ketone. ठीक है, देखो यहाँ पे दो अल्फ़ा कार्बन वाले कीटोन लिए, उसमें डाइल्यूट NaOH डाला। बेस क्या करेगा, अल्फ़ा कार्बन वाले पे जो हाइड्रोजन लगा उसे रिमूव करेगा। नाउ कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएगा और फिर ये नेगेटिवली चार्ज कार्बन इस कार्बोनाइल पे अटैक करेगा। ये डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट होगा in the form of negative charge. अब इस नेगेटिव चार्ज पे ये वाला जो हाइड्रोजन रिमूव हुआ है वो जाके लग जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा OH और ये हो जाएगा हाइड्रोजन। तो यहाँ से बेटा पानी का रिमूवल होगा, इसका H पॉजिटिव अपना डबल बॉन्ड यहाँ देगा और OH को बाहर निकालेगा, तो इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। फंक्शनल ग्रुप के साथ वाली कार्बन अल्फा, अल्फा के साथ वाली बीटा, अल्फा बीटा के बीच में क्या है डबल बॉन्ड, मतलब अनसेचुरेशन है, और ये क्या है कीटोन, तो ये बन गया अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कीटोन। ठीक है, so this is aldol condensation. अब आगे आता है क्रॉस एल्डोल। अब देखो बेटा एल्डोल में या तो मैंने दोनों एल्डिहाइड लिए थे या मैंने दोनों मॉलिक्यूल कीटोन के लिए थी। क्रॉस एल्डोल में मैं एक एल्डिहाइड लूँगी और एक कीटोन लूँगी, मतलब दोनों अलग अलग मॉलिक्यूल लूँगी। तो देखो यहाँ मैंने कीटोन ले लिया, एक मैंने एल्डिहाइड ले लिया। बस सेम डाइल्यूट NaOH क्या करेगा, अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव करेगा, कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, इस नेगेटिव चार्ज ने कार्बोनाइल पे अटैक करना है, डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट होना है in the form of negative charge. अब इस नेगेटिव चार्ज पे ये वाला H जो रिमूव हुआ है वो आके लग जाएगा, यहाँ पे OH बन जाएगा। फर्दर जो है वाटर की रिमूवल होगी, ये वाला H अपना डबल बॉन्ड यहाँ देगा और OH को बाहर निकालेगा, जिससे इन दोनों कार्बन के बीच में क्या आ जाएगा बेटा, डबल बॉन्ड, एंड अल्टीमेटली आपको अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड एल्डिहाइड या कीटोन मिल जाएगा। This is called cross aldol. Cross aldol में बस यही डिफरेंस है, एक आपने कीटोन ले लेना है और एक आपने ले लेना है बेटा एल्डिहाइड। ओके, एक कीटोन ले लेना है और एक क्या ले लेना है, एल्डिहाइड। नाउ नेक्स्ट इज बेटा क्रॉस एल्डोल में ना कई बार प्रॉब्लम क्या आती है कि condensation between two different aldehyde और ketone is not very successful. ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होता क्योंकि इसमें ना चार अलग अलग तरह के एल्डोल बन जाते हैं, जिसके कारण हमें जो है एक स्पेसिफिक एल्डिहाइड और ketone नहीं मिलता। तो हम इस इस तरह का क्रॉस एल्डोल जो है वो अवॉइड करते हैं। So we should select aldehyde and ketone which does not contain alpha carbon. तो जब भी हमने क्रॉस एल्डोल करवानी होती है तो हम ध्यान रखते हैं कि एक एल्डिहाइड ऐसा हो जिसके पास अल्फा कार्बन हो और दूसरा एल्डिहाइड या ketone ऐसा हो जिसके पास अल्फा कार्बन ना हो, ताकि जो है ज़्यादा तरह के चार अलग अलग तरह के एल्डोल ना बन पाए। देखो अब इसमें जब मैंने क्रॉस एल्डोल करवानी थी तो एक मैंने, दोनों मैंने एल्डिहाइड लिए हैं, पर ये ध्यान रखा है कि एक मैंने एल्डिहाइड ऐसा लिया है जिसके पास अल्फा कार्बन है और दूसरा एल्डिहाइड ऐसा लिया है जिसके पास अल्फा कार्बन नहीं है। तो सिंपली क्या होगा, इसका H positive remove होगा, इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, ये सी ओ पे अटैक करेगा, ओ नेगेटिव के फॉर्म में शिफ्ट होगा, उस पर एच आके लग जाएगा ओ एच। नाउ इसका H in the form of double bond और ये ओ एच जो है बाहर निकल जाएगा एंड अल्टीमेटली आपके पास C H double bond C H जो है एक्रोलिन बन जाएगा। <clears throat> तो this is बेटा क्रॉस एल्डोल में आप ये ध्यान रखेंगे कि अलग अलग एल्डिहाइड और ketone के साथ जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि मिक्सिंग ऑफ प्रोडक्ट्स हो जाती हैं, चार अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स बन जाते हैं। तो हम बेटा वो एक एल्डिहाइड तो ऐसा लेते हैं जिसमें अल्फा कार्बन हो, because alpha carbon के बिना तो होगी ही नहीं हाइड्रोजन, और दूसरा ऐसा ले लेते हैं जिसमें कि अल्फा कार्बन नहीं है। Next reaction is Claisen Schmidt. Claisen Schmidt condensation में बेटा क्या है, एक एल्डिहाइड तो आपने ऐसा लेना है जिसके पास अल्फा कार्बन हो और जो दूसरा एल्डिहाइड आपने लेना है वो एरोमेटिक लेना है। तो क्लेजन ने सिंपली क्या डिफरेंस लिया कि दो एल्डिहाइड ही लिए हैं और उनमें एल्डोल ही करवाई है, लेकिन एक एल्डिहाइड ऐसा लिया जिसके पास अल्फा कार्बन है और दूसरा क्या ले लिया, एरोमेटिक। एक एलिफेटिक लिया और एक एरोमेटिक एल्डिहाइड लिया। सेम डाइल्यूट NaOH डाला, अल्फा कार्बन वाले से हाइड्रोजन जाएगा, इस पर कार्बन आयन बन जाएगा, ये कार्बन आयन जो है कार्बोनिल पे अटैक करेगा, ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड आगे शिफ्ट हो जाएगा in the form of negative charge. ये जो एच यहाँ से रिमूव हुआ था वो ऑक्सीजन के नेगेटिव के पास चल के ओ OH बना देगा, ठीक है। फिर बेटा यहाँ से एच और ये ओ OH बाहर निकल जाएंगे और कार्बन कार्बन के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड, एंड अल्टीमेटली आपको जो है सिनेमैल्डिहाइड बन जाएगा। So this is Claisen Schmidt. When an aromatic aldehyde is treated with aliphatic aldehyde in the presence of dilute NaOH, what will you get? You will get Claisen Schmidt और क्लेजन रिएक्शन। ओके, फिर अगला साइंटिस्ट आया बेटा पर्किन। ये सारी नेमिंग रिएक्शन है बेटा, ये साइंटिस्ट के नाम पे जो नेमिंग रिएक्शन है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि क्लेजन श्मिट रिएक्शन लिखो या पर्किन लिखो या एल्डोल लिखो या क्रॉस एल्डोल रिएक्शन लिखो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हो जाती हैं। Next is Perkin. Perkin ने क्या चेंज किया बेटा, एक तो एरोमेटिक एल्डिहाइड लिया और एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ फिर उसने एक एसिड एनहाइड्राइड ले लिया करवानी एल्डोल ही है, बस डिफरेंस क्या ले लिया कि एरोमेटिक एल्डिहाइड की, जैसे क्लेजन ने एरोमेटिक के साथ एलिफेटिक एल्डिहाइड लिया था, इसने एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ अब रिएक्टेंट चेंज करके एसिड एनहाइड्राइड ले लिया। एसिड एनहाइड्राइड क्या होता है? परकिन ने बेटा क्या किया, एक एरोमेटिक एल्डिहाइड ले लिया और उसके साथ ले लिया एक एसिड एनहाइड्राइड, ठीक है। तो जब आप करोगे in the presence of C H three C O O N A sodium salt of acid की प्रेजेंस में, उसने क्या किया, एरोमेटिक एल्डिहाइड और एसिड एनहाइड्राइड को आपस में रिएक्ट करवाया। क्या होगा बेटा, ये बेस है, सोडियम एसीटेट क्या है बेटा, बेस। इसने ये वही अल्फा कार्बन वाली हाइड्रोजन रिमूव करनी है, इस कार्बन पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज। ये कार्बन आयन इस कार्बोनाइल पे अटैक करेगा और ऑक्सीजन के डबल बॉन्ड को in the form of negative charge आगे शिफ्ट करेगा। इस ऑक्सीजन के पास ये जो एच पॉजिटिव निकला था ये आके जुड़ जाएगा, यहाँ हो जाएगा ओ OH। अब ओ OH के साथ वाली कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव होगा और साथ वाली और ये ओ OH रिमूव होगा और बीच में यहाँ पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। बाकी रिएक्शन तो यहाँ पे स्टॉप हो जाते थे, पर इस रिएक्शन में बेटा यहाँ पे स्टॉप नहीं होगा। अब देखो यहाँ पे ये अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड वाला प्रोडक्ट बन गया। अब इसके बाद फर्दर हाइड्रोलाइसिस होगा। जब आप पानी डालोगे, पानी में क्या होता है बेटा, H positive O H negative, तो ये वाला कार्बन कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटेगा, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज। तो इसके नेगेटिव के साथ एच पॉजिटिव जोड़ देना है, इसके पॉजिटिव के साथ ओ एच नेगेटिव जोड़ देना है। तो जब आप इस सी ओ ओ नेगेटिव के साथ एच जोड़ोगे तो ये हो जाएगा सी ओ ओ एच, तो एक आपके पास एसिड मिल जाएगा। और जब इस कार्बोनाइल के पॉजिटिव के साथ आपने ओ एच नेगेटिव जोड़ दिया तो आपके पास बन जाएगा C H three C O O H. तो एक आपके पास एलिफेटिक एसिड बन जाएगा, एक आपके पास एरोमेटिक एसिड बन जाएगा। तो अल्टीमेटली परकिन रिएक्शन में आपको दो एसिड मिल जाएंगे, ठीक है। परकिन रिएक्शन में क्या करते हैं कि एरोमेटिक एल्डिहाइड और एक एसिड एनहाइड्राइड लेते हैं in the presence of sodium salt of acetate. Base पहले अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव करेगा, फिर वो का कार्बन आयन जो है कार्बोनाइल कार्बन पर अटैक करके ओ एच बनाएगा, फिर पानी का रिमूवल होगा जैसे कि पीछे एल्डोल में चलता ही आ रहा था। लेकिन ये रिएक्शन यहाँ पे ख़त्म नहीं होगा, फर्दर हाइड्रोलाइसिस होगा और ultimately what will you get, you will get two types of acid, ठीक है जी। This is Perkin reaction. Now next reaction is Kucherov reaction. Kucherov भी साइंटिस्ट के नाम से ही है, कचरो कुचरो कुछ भी आप प्रोनाउंस कर सकते हैं, जैसी भी आपकी विश है। कुचरो ने क्या किया था बेटा, एक ट्रिपल बॉन्ड वाला कंपाउंड ले लिया, that is ethyne या एल्काइन ले लिया, उसका हाइड्रोलाइसिस किया in the presence of H G S O four या H two S O four. Simply बेटा क्या होगा, यहाँ पे दो कार्बन वाला अगर एल्काइन लिया है तो उसे दो कार्बन वाला एल्डिहाइड मिल जाएगा, ठीक है। बेसिकली इसका जो है डबल बॉन्ड टूटेगा, इसका यहाँ से डबल बॉन्ड ब्रेक होगा, डबल बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ पे जो बेटा है ऑक्सीजन का एडिशन होगा, ठीक है, ऑक्सीजन का एडिशन होगा, डबल बॉन्ड ओ लग जाएगा। <clears throat> और आपके पास दो कार्बन वाला, देखो ये डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, इस वाली कार्बन को ऑक्सीजन मिल जाएगा, इस वाली कार्बन को दो हाइड्रोजन मिल जाएँगे, ठीक है। बेसिकली आपने तो पानी का एडिशन करवाना है, डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ है, एक कार्बन को आपने, वैसे ये रिएक्शन ऐसे नहीं हो रहा जैसे मैं बता रही हूँ, मैकेनिज्म is different, ठीक है, मैकेनिज्म इसका डिफरेंट है, ठीक है। मैकेनिज्म में तो ऐसा होगा, अगर मैं मैकेनिज्म की बात करूँ कि देखो आपने इसका हाइड्रोलाइसिस कराना है, पहले आप एक बॉन्ड तोड़ तोड़ोगे, जब आप एक बॉन्ड तोड़ोगे मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा, ठीक है। अगर मैं इसको बताना चाहूँ, ऐसे लिख देती हूँ मैं यहाँ पे C H triple bond C H है। जब आप इसमें पानी डालोगे, पानी क्या होता है बेटा, H positive O H negative, ठीक है। तो पहले सिंगल बॉन्ड टूटेगा, जब ये सिंगल बॉन्ड टूटेगा मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा, दोनों के पास सेम नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, एक को H दे दो, एक को OH दे दो। लो मैंने इस वाली को दे दिया H और मैंने दूसरे वाले को दे दिया OH, ठीक है। अगेन अभी फिर दोबारा से डबल बॉन्ड है, दोबारा से आप पानी डालोगे, H positive O H negative, फिर डबल बॉन्ड टूटेगा। अब बेटा एक को पॉजिटिव देना है, एक को नेगेटिव। मार्कोनिकॉफ रूल क्या कहता है, पॉजिटिव उसको देना है जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन है, नेगेटिव उसको देना है जिसके पास कम हाइड्रोजन है। तो इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है, इस कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, तो इसको आप H दे दोगे, इसको आप OH दे दोगे, तो आपके पास क्या बन जाएगा, C H three C O H C O H और H, ये आपके पास बन जाएगा। आपको पता है एक कार्बन पे दो ओ एच नहीं रह सकते, एक कार्बन पे दो ओ एच नहीं रह सकते। यहाँ से बेटा वाटर का रिमूवल होगा, इसका H और इसका ओ एच, ये वाला H अपना डबल बॉन्ड यहाँ देगा, ओ एच को बाहर निकालेगा और अल्टीमेटली आपके पास क्या बन जाएगा, C H three C double bond O H, आपके पास एल्डिहाइड बन जाएगा। तो ये अगर आप पूरा रिएक्शन एक्चुअल में ऐसे हुआ है, अगर आपको ये पूरा रिएक्शन नहीं करना तो आप सिंपली याद रखें कि दो कार्बन वाला एल्डिहाइड एल्काइन है, उसमें आपने पानी डाला तो डबल बॉन्ड तोड़ दो, एक कार्बन को डबल बॉन्ड ओ दे दो, सॉरी दूसरी कार्बन को बेटा दो बॉन्ड तोड़े हैं तो दूसरी कार्बन को दो हाइड्रोजन दे दो, इसके पास बन जाएगा सी एच थ्री, दूसरी इसके पास C double bond O H बन जाएगा और एल्डिहाइड बन जाएगा, ठीक है बेटा। सो this is कुचरो। कल हम करेंगे ये, तो इस तरह से आपकी कंडेंसेशन रिएक्शन हो गई। अब हम नेक्स्ट जो है कैनिजारो रिएक्शन कल पढ़ेंगे। ओके बेटा।